हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा तीन की किताब meri dilli का पाठ तीन, दिल्ली के मौसम। तो बच्चों आपने पाठ पढ़ा होगा, आज हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, गर्मी में आप कौन-कौन सी चीज़ें खाते पीते हैं? तो बच्चों ये तो सभी को पता होगा कि गर्मी में हम आम, तरबूजे, खरबूजे, फलों का रस, लस्सी, आइसक्रीम तथा मिल्क शेक आदि खाते पीते हैं। अब बच्चों देखते हैं अगला क्वेश्चन, बरसात से बचने के लिए लोग क्या-क्या करते हैं? तो बच्चों बरसात से बचने के लिए लोग छाता और बरसाती का प्रयोग करते हैं तथा बच्चों रेनकोट का भी प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वस्तुएं कौन से मौसम में मिलती हैं? सही जगह पर लिखो। तो वस्तुएं कौन-कौन सी हैं? आम, अमरूद, जामुन, स्वेटर, शरबत, छतरी, रेनकोट, लू, ओले, कोहरा, पंखा, पसीना, गुलाब और रेबड़ी, गज्जक। तो बच्चों अब देखते हैं सर्दी में कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं। अमरूद, स्वेटर, कोहरा, गुलाब एंड रेबड़ी, गज्जक। गर्मियों में हमें कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं? आम, शरबत, लू, पंखा, पसीना। और बरसात में कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं? जामुन, छतरी जिसे छाता भी कहते हैं, रेनकोट और ओले। ओले पड़ते हैं जब बारिश आती है तो। अगला क्वेश्चन है, लू किसे कहते हैं? तो बच्चों गर्मी के मौसम में बहने वाली गर्म हवा को लू कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में सबसे ज़्यादा गर्मी कब पड़ती है? तो बच्चों दिल्ली में सबसे ज़्यादा गर्मी मई व जून के महीने में पड़ती है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, मानसून किसे कहते हैं? तो बच्चों समुद्र से जमीन की ओर बहने वाली नमी युक्त हवाओं को मानसून कहते हैं। तो बच्चों जहाँ समुद्र होता है और समुद्र की तरफ से जहाँ तट हैं, किनारे हैं, किनारे की ओर जहाँ ज़मीन होती है उस तरफ जब हवाएं बहने लगती हैं तो उसे मानसून कहते हैं। क्योंकि ये हवाएं बहुत तेज़ होती हैं और बारिश के साथ आती हैं, इसीलिए इन्हें मानसून कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में सबसे ज़्यादा बरसात कब होती है, यानी कि वर्षा कब होती है? तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा बरसात जुलाई और अगस्त के महीने में होती है।
अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में कड़ाके की सर्दी कब पड़ती है? तो दिल्ली में कड़ाके की सर्दी दिसंबर और जनवरी के महीने में पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहरा कौन से मौसम में पड़ता है? तो बच्चों, कोहरा सर्दी के मौसम में पड़ता है। जब बहुत सर्दी पड़ती है तो कोहरा भी बहुत अधिक पड़ता है। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.